Hello everyone, welcome to our channel NCERT Teaching Zone. तो आज हम क्लास थर्ड की NCERT English book Marigold के यूनिट सेकंड का chapter Nina and the baby sparrows के question/answer करेंगे। पिछले वीडियो में हमने इस चैप्टर को एक्सप्लेन किया है विद वर्ड मीनिंग। तो आज के चैप्टर में हम इसके सारे question/answer और इस, इस चैप्टर के जो फिलअप्स हैं उनको कंप्लीट करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो देखिए सबसे पहला क्वेश्चन है, why was there great joy in Nina house. तो नीना के घर में खुशी का माहौल क्यों था? क्यों था? There was a great joy in Nina house because Nina aunt was getting married. क्योंकि नीना की जो आंट थी, जो मौसी थी, वो शादी करने जा रही थी, इसलिए वहाँ सभी लोग खुश थे। Second question, why was Nina worried. Nina को किस बात की चिंता थी? तो देखिए हमने चैप्टर में पढ़ा था कि Nina was worried for the baby sparrow. Nina किसके लिए वरीड थी? तो छोटे छोटे बेबी स्पैरो थे, उनके लिए उसको चिंता थी कि वो कैसे खाएँगे क्योंकि पूरा घर लॉक हो जाएगा। अब देखिए थर्ड क्वेश्चन है, what did mother suggest. तो उसकी माँ ने क्या सजेस्ट किया, क्या कहा? तो उनकी माँ ने कहा, mother said that they will let the window open for the mama and papa sparrow. तो माँ ने कहा था कि वो उनके लिए अपने घर की विंडो को खुला छोड़ जाएँगे ताकि मम्मा और पापा स्पैरो आ सकें और अपने बच्चों को फीड करवा सकें। Question number four, what did Nina find when she come back from the wedding. तो जब नीना वेडिंग से, शादी से वापस आई तो उसने क्या देखा? जब वो अपनी शादी से घर वापस आई तो उसने देखा Nina found two plump little sparrow flying all over the room. तो नीना ने देखा कि दो छोटे से, अ, गोल मटोल से जो स्पैरो हैं, लिटिल स्पैरोज फ्लाइंग, यानी कि उसके कमरे में चारों तरफ उड़ रहे थे। अब देखिए अगला है टॉक टाइम। तो देखिए इसमें बताना how to baby sparrow eats. Baby sparrow कैसे खाते हैं? बेबी स्पैरो कैसे खाते हैं? विथ बीक, यानी कि उनके जो मदर फादर हैं उनके मुंह में जो है दाना डालते हैं जिसको वो अच्छे से ग्लब यानी कि निगल लेते हैं, अपने आप से नहीं खा पाते, उनको उनकी मम्मी पापा उनके चोंच के अंदर अनाज या दाना डालते हैं। अब सेकंड देखिए, what new things would you like to wear for the wedding, you can say I would like to wear. क्योंकि कौन कौन सी ऐसी चीज़ें जिन्हें आप शादी में पहनना पसंद करेंगे, तो आप उनके नाम से लिख सकते हैं कि I like, I would like to wear a lehenga choli या फिर सूट सलवार या फिर आपकी कोई फ्रॉक, या फिर अगर बॉयज़ हैं तो लिख सकते हैं कोट पैंट शेरवानी। तो जो भी आपको पसंद है उसका नाम आप यहाँ पर, ड्रेस का नाम यहाँ पे लिख सकते हैं। फिर देखिए नीचे है एक पिक्चर स्टोरी दी गई है।
Number the jump picture from correctly then little then write the story in proper. तब देखिए नीचे कुछ क्या स्टोरी दी गई है जिनके आगे आपको नंबरिंग देनी है और उसकी उन उन्हीं नंबरों को आपने स्टोरी में लिखना है। तो देखिए सबसे पहले क्या होगा, देखिए Nina सेट, सबसे पहले क्या थी, Nina दुखी थी, तो इसमें हम लिखेंगे नंबर वन, इसको नंबर हमने वन दे दिया। फिर क्या हुआ था, अब Nina क्यों दुखी थी, क्योंकि वो क्या नहीं चाहती थी, आ, आ, <clears throat> उसकी माँ ने पूछा। अब जब दुखी थी तो माँ ने पूछा, मदर आस्क वाई, कि वो दुखी क्यों है, तो यहाँ पर हम लिखेंगे नंबर टू दे देंगे इसको। तब Nina ने बताया, Nina does not want to leave the baby sparrow alone, तो उसने बताया कि वो baby स्पैरो को छोड़ना नहीं चाहती थी, तो ये हो गया इसका, इसको हम दे देंगे थर्ड नंबर। फिर उसकी मदर ने कहा, मदर से we will leave the window open, तो ये हो गया नंबर फोर। और लास्ट में Nina हैप्पी अगेन, तो ये हो गया नंबर फाइव। तो ऐसी one two three four five ये हमने इनको नंबरिंग दे दी है। तो नीचे जो स्टोरी है इसी में आप वन टू थ्री फोर जो नंबरिंग दी गई है उसी के आगे आपको वो सेंटेंसेस लिख लेने हैं। देखिए इसमें वो फाइव सेंटेंस जो दिए हैं आपको, उनको आपको यहाँ पे इसमें फिल कर लेना है जैसे हमने किया था। अब देखिए इसमें टीम वर्क है, टीम वर्क में आपने लिखना है would you like to have birds visiting you every day, क्या आपको बर्ड्स जब आपसे मिलने आते हैं तो ये आपको पसंद है। And try making a bird path and the feeding corner for bird. तो देखिए गर्मियों का मौसम आ रहा है तो आप अपनी छत पे कुछ एक कॉर्नर बनाइए जिसमें आप बर्ड्स के लिए थोड़ा पानी और उनके लिए खाने के लिए कुछ दाने रख सकें। And you can place a bowl of water in quiet corner of a school playground. तो बोला कि आप एक छोटा सा पानी का कटोरा स्कूल के प्लेग्राउंड के एक ऐसे किनारे पे रख सकते हैं जहाँ पे ज़्यादा शांति हो, जहाँ ज़्यादा हल्ला गुल्ला ना हो, जहाँ पे बर्ड्स आ सकें। और क्या लिख सकते हैं, leave leave the bread crumbs grains etcetera for the feathers friend. और क्या कर सकते हैं उनके लिए वहाँ पे कुछ ब्रेड के टुकड़े या फिर कुछ ग्रेन्स, कुछ अनाज भी आप वहाँ पे रख सकते हैं। अब देखिए let's draw and colour a bird. यहाँ पे आपने एक, एक बर्ड का यहाँ पे फ़ोटो बनाना है और उसको यूँ कलर कर देना है, ठीक है। अब ये देखिए यहाँ पे एक्टिविटी कॉर्नर आएगा, यहाँ पर आपको लेट्स मेक अ बर्ड, तो आपने इसी एक्टिविटी को फॉलो करते हुए यहाँ पर क्या बनाना है, एक बर्ड बनाना जिसमें कि आपको ओल्ड ग्रीटिंग कार्ड चाहिए, एक दाल चाहिए, ब्लैक बिंदी चाहिए जिससे कि आंखें बन सकें, सीजर चाहिए, गम चाहिए, ओल्ड न्यूज़पेपर चाहिए, ओल्ड शू लेसेस चाहिए। और इन सब की मदद से आपने स्टेप बाय स्टेप देखिए आपने ये बर्ड को बनाना है। अब देखिए यहाँ पर है वर्ड बिल्डिंग, तो write down the suitable word, describe each picture, pick up the word from the list given. तो देखिए यहाँ पर क्या तरीका एक लिस्ट दी गई है जिसमें आपने जो वो वर्ड है नीचे उनके अकॉर्डिंग टू their जो यहाँ पे फिलअप्स हैं उसमें आपने फिल करने हैं। तो जैसे कि आपने क्या लिखना है, जैसे कि आप देखिए रोज़ दिख रहा है आपको, तो रोज़ के आगे किस कलर का रोज़ है, तो आप लिख सकते हैं और रेड रोज़, ठीक है। अब जैसे बॉय है, बॉय खुश है तो लिख सकते हैं आप हैप्पी बॉय। ऐसे ही आप ये देखिए ये बहुत ही लंबा जो इंसान है तो आप इसको लिख सकते हैं टॉल, यहाँ पे लिख देंगे टॉल मैन। और ये बोर्ड ब्लैक है तो लिखेंगे आप ब्लैक बोर्ड। और उसके बाद देखिए पिकॉक बहुत ही खूबसूरत है, आप लिख सकते हैं इसमें ब्यूटीफुल पिकॉक। अब देखिए जो लेडी है इसकी ड्रेस कैसी है, ब्लू है, तो आप लिख सकेंगे इसमें अ ब्लू ड्रेस। तो ऐसे करके आपने ये फिलअप्स कंप्लीट करने हैं। अब देखिए सबसे लास्ट में से अलाउड, तो यहाँ पे कुछ आपको प्रोनाउंसिएशन के लिए कुछ वर्ड दिए गए हैं, जैसे कि देखिए spoil, sparrow, school, skirt, scold, sport, speak, scout, skip, skin. तो ये थे सारे वर्ड। तो ये था हमारा chapter Nina and the baby sparrow. I hope आपको ये पसंद आया होगा। तो प्लीज़ चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।